Hello friends, welcome to my YouTube channel. आप देख रहे हैं अपना चैनल Tushar Marble. मैं हूं आपका होस्ट तुषार यादव। तो गाइस बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल Tushar Marble पे। आज के गाइस टॉपिक में मैं लेके आया हूं कि फ्रंट एलिवेशन में कौन सी टाइल लगाएं। काफ़ी जो भी कस्टमर्स हमारे वो कन्फ्यूजन में रहते हैं कि यार बाहर ऐसी चीज़ होती है, बाहर ऐसी जगह होती है जहाँ टाइल लगती है कि वो सबको देखनी है, हर दिन देखनी है। और ऐसा तो नहीं है कि वो आज लगने के बाद आउट ऑफ ट्रेंड हो जाए या फिर वो मेरा मकान अलग से दिखने लगे अगर मैंने कुछ गलत गलत टाइल ऑप्ट कर ली। तो आपका ये छोटा सा एक कन्फ्यूजन मैं दूर करूंगा इस वीडियो में कि आपको किस पैटर्न की टाइल लगानी चाहिए और कौन सी नहीं लगानी चाहिए, कौन सी लगानी चाहिए, कौन सी बेहतर होती है। सारा कन्फ्यूजन आपका इस वीडियो में दूर करने वाला हूँ मैं। तो चलिए शुरू करते हैं गाइस, चलिए शुरू करते हैं गाइस। तो सबसे पहली जो टाइल है आज के हमारे वीडियो में वो ये है, इसको बोलते हैं बारह अठारह एक बाई डेढ़ की सिरामिक टाइल है ये। ये आप देख लीजिए, ये है बारह इंच, ये है अठारह inch, twelve inch by eighteen inch की ये है सिरामिक टाइल गाइज। इसमें दो साइजेस आते हैं, एक ये बारह अठारह की साइज़ हो गई और एक बारह चौबीस की साइज़ होगी, मतलब कि एक बाई दो। टाइल दोनों सिरामिक बॉडी पे होती है, टाइल दोनों अच्छी होती है। इसमें भी जैसे आप ये शेड देख रहे हैं, ये वुडन शेड है, तो ये डार्क वुडन शेड है, इसी का लाइट वुडन शेड आएगा। तो एक ही टाइल के कुछ अलग अलग पैटर्न्स आते हैं। सपोज करो आपका मकान है स्क्वायर शेप में और आपने चारों तरफ बॉर्डर डाला डार्क का, बीच में उसमें लाइट, इसका जो लाइट शेड होगा वो बीच में उसमें लाइट शेड भर दिया आपने। तो कई तरीके से पैटर्न होते हैं, लाइट डार्क का पैटर्न हो गया, तीन कलर के पैटर्न भी होते हैं कि पट्टा अलग कलर का हो गया और बीच में हम दो कलर डाल दें मिक्स मैच करके, तो तीन तरह का भी पैटर्न लोग डालते हैं। सिंगल टाइल भी लगाते हैं बहुत लोग, यही सिंगल टाइल ऑप्ट करके पूरे में सिंगल टाइल भी लगा देते हैं, तो सिंगल टाइल भी लगा सकते हैं, डुअल डिज़ाइन भी लगा सकते हैं और तीन डिज़ाइन भी लगा सकते हैं। तो हम आपको सजेस्ट करेंगे ज़्यादा डिज़ाइन ना रख के और सिंगल डिज़ाइन ना रख के। बहुत लोग सिंगल भी लगाते हैं, तो सिंगल भी ओल्ड फैशन हो गया है और बहुत ज़्यादा डिज़ाइन में नहीं, आप कोई दो डिज़ाइन ऑप्ट कर लीजिए, एक लाइट शेड में और एक डार्क शेड में, और उसको आप कॉम्बिनेशन करके लगवाइए, बहुत शानदार आउटपुट आएगा आपका लगने के बाद। तो पहली टाइल ये हो गई आपकी बारह इंच बाई अठारह इंच की, और इसी में दूसरी आती है बारह इंच बाई चौबीस इंच की। ये दो टाइल हो गई आपकी। अगर मैं प्राइस की बात करूँ तो अप्रॉक्स ढाई सौ रुपये के आसपास ये वाली बॉक्स आएगी, ये वाली टाइल आपकी, और साढ़े तीन सौ रुपये के आसपास बारह चौबीस की बॉक्स आएगी। ब्रांड वाइज वेरी करता है, सौ पचास ऊपर नीचे हो जा हो सकता है, वो हर ब्रांड और अलग अलग क्वालिटी होती है। मैंने एक एस्टिमेटेड प्राइस बताया आपको, बारह अठारह का भी टू फिफ्टी मैंने एक एस्टिमेटेड प्राइस बताया, वो तीन सौ तक भी जा सकता है और दो सौ बीस, दो सौ तीस तक भी आ सकता है, एस्टिमेटेड प्राइस होता है। तो पहली क्वालिटी ये हो गई आपने देखी बारह अठारह की और एक बाई दो की सिरामिक बॉडी पे। अब आ जाते हैं दूसरी क्वालिटी, ये थोड़ी सी हैवी क्वालिटी है, आप देख सकते हैं ये इसमें पूरा थ्री डी थ्री डी टच है, थ्री डी टेक्सचर है, पूरा ये उभरा हुआ है, मतलब कि आप फील कर सकते हैं उसको, इस टाइल को आप फील कर सकते हैं। और ये वेटेड भी काफ़ी ज़्यादा है और ये शुगर सब्सटेंस में है। अब कैमरे में आ पा रहा है कि नहीं आ पा रहा है मैं नहीं बता पाऊंगा, लेकिन ये शुगर सब्सटेंस अगर ऐसे देखेंगे आपको पूरे में शुगरी सब्सटेंस है, जैसे चीनी होती है सो शुगरी सब्सटेंस है, तो शुगर tiles बोलते हैं इसको। इसमें क्या डिफरेंट होता है इससे, पहली चीज़ ये इस टाइल से क्वालिटी में अच्छी होती है। जो बॉक्स में पीसेस आता है इसमें कम आते हैं, इसमें छः पीस की पैकिंग आती है, इसमें पाँच पीस की पैकिंग आती है। प्राइस इसका ज़्यादा होता है और वेट इसका ज़्यादा होता है। अगर वेट ज़्यादा है तो जाहिर सी बात है क्वालिटी भी अच्छी है, प्राइस भी ऊपर है और जो मटेरियल है बॉक्स में वो भी कम है, तो टाइल ये भी अच्छी है, बिल्कुल इसको भी आप प्रेफर कर सकते हैं। लेकिन ये थोड़ी सी ईजी टू क्लीन नहीं होती है, मैं पहले क्लियर कर दूं। इसमें जो ये शुगर सब्सटेंस आप देख रहे हैं पूरी टाइल में, तो थोड़ा सा ये डस्ट एब्जॉर्ब करता है, तो ईजी टू क्लीन नहीं होती है, लेकिन लोग लगाते हैं। अगर आप मेंटेन कर सकते हैं तो बिल्कुल लगाइए, देखने में ये काफ़ी अच्छी लगती है। इन तीनों टाइल में ये जो टाइल लगेगी अगर आपके फ्रंट में, तो देखने में बहुत खूबसूरत लगेगी, लेकिन मेंटेनेंस सबसे ज़्यादा यही मांगेगी, मेंटेनेंस ये काफ़ी ज़्यादा मांगती है। तो अगर आप मेंटेन कर सकते हैं तो बिल्कुल आप लगा सकते हैं, अगर आप मेंटेन नहीं कर सकते हैं तो आप मत लगाइए। तो ये सेकंड टाइल हो गई, इसको बोलते हैं बारह अठारह की high depth tile, high depth tile, high deep high depth जो बोल लीजिए, elevation टाइल होती है। पाँच पीस की पैकिंग आती है और साढ़े सात स्क्वायर फीट माल आता है एक बॉक्स में। प्राइस की बात करें तो अप्रॉक्स साढ़े तीन सौ से चार सौ के बीच में इसका प्राइस आ जाता है। नॉर्मल बारह अठारह से इसका प्राइस ज़्यादा होता है, लेकिन अगर एक, एक बार लग गया तो लगने में बहुत अच्छा लगता है। इसमें आप एक चीज़ कर सकते हैं, सपोज करो ये दोनों टाइल चूज़ कर लीजिए, प्लेन टाइल का आप बॉर्डर डाल दीजिए, जो भी बॉर्डर बॉर्डर है, पिलर्स है, उसको प्लेन कर दीजिए। रेस्ट जो एरिया है वो उसको इसको कर लीजिए। इसमें क्या होगा, आपका जो कॉस्ट है वो भी कम हो जाएगा। बॉर्डर्स में इकोनॉमिकल टाइल पड़ गई, बीच के जो थोड़े एरियाज में उसमें ये टाइल पड़ गई, तो आपका कॉस्ट भी कम हो गया, चीज़ भी आपकी बेहतर लग जाएगी और अच्छी भी लगेगी। लाइफ टाइम तक जब तक वो लगी है तो आपको अच्छा लगेगा देखने में, सुकून रहेगा, क्योंकि सिंगल डिज़ाइन अच्छी नहीं लगती है, तो कॉम्बिनेशन डालिए डालिए आप। अब थर्ड पे आते हैं, हम बात करते हैं, तो ये आठ चौबीस की प्लैंक आती है। ये है आठ इंच, ऐसे में आठ इंच है, ऐसे में चौबीस इंच है। आठ चौबीस की ये wooden planks होती है, सिरामिक बॉडी पे है। ये तीनों ही टाइल सिरामिक बॉडी पे हैं। हम आपको बाहर में सिरामिक बॉडी ही प्रेफर करेंगे, क्योंकि विट्रीफाइड बॉडी की जो कॉस्ट है वो ज़्यादा हो जाती है, वेट में भारी हो जाती है, तो जो उसका गिरने का डर है वो काफ़ी रहता है। तो हम आपको सिरामिक बॉडी ही प्रेफर करेंगे, विट्रीफाइड विट्रीफाइड बॉडी ना लगाकर सिरामिक बॉडी ही लगाइए वॉल पे। तो ये आठ चौबीस प्लैंक है गाइस, आठ इंच बाई चौबीस इंच। इसमें काफ़ी शेड्स हैं हमारे पास। हमारे पास अप्रॉक्स बता दूं आपको तो 25 टू 30 शेड्स हैं आठ चौबीस में, और सबसे बेस्ट प्राइस में हम आपको अवेलेबल कराते हैं। अगर आप कानपुर और हमारे लोकल नियर बाई एरियाज़ में हैं तो सबसे बेस्ट प्राइस में हम आपको आठ चौबीस अवेलेबल कराएंगे। आप पहले प्राइस पता कर लें, क्वालिटी देख लें, जो भी प्राइस में जो भी क्वालिटी आपको मिल रही है, फिर एक बार हमसे आप प्राइस ले लें और क्वालिटी देख लें, तो आपको बहुत डिफरेंस लगेगा और हमसे आप ले सकते हैं। अगर कुछ बड़ी क्वांटिटी है तो बाहर ले सकते हैं, अदरवाइज़ कानपुर और लोकल एरियाज़ में है तो हमसे आप ले सकते हैं। तो ये आठ चौबीस की गाइस स्टाइल है, इसमें छः पीस की पैकिंग आती है एक बॉक्स में।
और आठ स्क्वायर फीट माल आता है। अब इसको कैसे लगाना है, इसमें तो कॉम्बिनेशन आता ही आता है पहले से। जैसे कि ये इसमें आप डार्क शेड देख रहे हैं तो इसी का एक लाइट शेड होगा क्रीम शेड में। तो डार्क और लाइट का कॉम्बिनेशन आता ही आता है। कोई भी कॉम्बिनेशन आप ले लें आठ चौबीस का हमारे पास या किसी भी शॉप में, तो उसमें कॉम्बिनेशन आता ही आता है। तो बॉर्डर्स के लिए डार्क शेड या लाइट शेड हो गया, अंदर डार्क शेड या लाइट शेड, वो आपकी जैसी चॉइस है आप लगा सकते हैं। आजकल सबसे ज़्यादा ट्रेंड में यही टाइल है आठ चौबीस, जो कि लग रही है एलिवेशन में और लगने के बाद बहुत खूबसूरत लगती है। इटसेल्फ हमने भी यूज़ किया है, हम आपको फ़ोटोज़ में दिखा रहे हैं, इसमें मेरे घर की भी फ़ोटोज़ हैं और जहाँ मैंने आ, काम कराया है, जो भी हमारी साइट्स थी उसकी मैं फ़ोटोज़ डाल दे रहा हूँ। तो एक बार लगने के बाद जो इसका आउटपुट है बहुत अच्छा आता है। बाकी तीनों ही टाइल अपनी जगह पे बहुत अच्छी हैं। अगर हम प्राइस रेंज की बात करें तो सबसे महंगी टाइल आपको ये पड़ेगी प्राइस रेंज में, और ये भी अप्रॉक्स सेम रेट में पड़ेगी, थोड़ा बहुत डिफरेंस आएगा इन दोनों में, लेकिन इसका प्राइस जो है वो कम है, ये चीप पड़ेगी क्योंकि सबसे पहले यही लगती आ रही है और आज भी यही लगती है। तो होपफुली आपका डाउट क्लियर हो गया होगा कि अब आपको कौन सी कहाँ पर कैसी टाइल लगानी है। मैंने आपको काफ़ी सैम्पल्स फोटो में दिखा दिए। अगर आपका मकान कुछ वैसा दिखता है तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अपने मिस्त्री को दिखा दीजिए कि इस तरीके से टाइल लगानी है, तो वो लगा देगा। तो होपफुली आपको अब डाउट क्लियर हो गया होगा हमें कौन सी टाइल कहाँ पर लगानी है और कैसे लगानी है। तो अगर ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करेगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेगा अगर हमारे चैनल पर न्यू है तो। और अगर मैं अपने एड्रेस की बात करूँ, काफ़ी लोग मुझे बोल रहे हैं कि आपने अपने शॉप का एड्रेस नहीं बताया, तो हमारा जो शॉप है, जो हमारे दोनों शोरूम है वो कानपुर में है, उत्तर प्रदेश में। और जो पहला शोरूम है हमारा Barra-2 में है और जो दूसरा शोरूम है हमारा वो Barra-6 में है। अगर आपके नियर बाई एरियाज़ में आता है तो आप बिल्कुल आ सकते हैं, वैरायटी देख सकते हैं, रेट ले सकते हैं और वैरायटी क्वालिटी वाइज बहुत अच्छा मिलेगा आपको, प्राइस भी बहुत अच्छे मिलेंगे, आप बिल्कुल विजिट कर सकते हैं। जो मेरा व्हाट्सएप नंबर है वो है seven five seven one eight two seven one seven eight. तो इस पर मुझे कांटेक्ट करिए, आप मैसेज कर दीजिए तो मैं शोरूम की लोकेशन डाल दूंगा अगर आप बाहर से कहीं आ रहे हैं तो। तो अगर आपको काफ़ी एरिया के लिए माल चाहिए और आप बाहर से आ रहे हैं नियर बाई एरियाज़ तो बिल्कुल कॉन्टैक्ट करिए, सारा सप्लाई हमारा होता है मटेरियल का। आप हमसे, आप हमसे एक बार जुड़ के देखिए, हमें काफ़ी अच्छा लगेगा आपके साथ जुड़ के और आपको अपनी सर्विस प्रोवाइड करके। तो thank you so much guys.